Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास, आपका अपने चैनल TechVideo Guru में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे c language की एक और क्लास के बारे में जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी। इससे पहले जो september exam के लिए हम आपको क्लास दे रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट कंटिन्यू, जो कि एरे की थी। तो एरे में मैंने वन डायमेंशनल टू डायमेंशनल के आपको एग्जाम्पल बता दिए थे, और इससे ज़्यादा अगर आपको देखना है इसके बारे में तो आप PDF note परचेज करें, उसमें आपको सारे एग्जाम्पल वगैरह मिल जाएंगे। और इसके साथ ही जो इससे पहले की क्लासेस हैं उसको आप परचेस करेंगे तो आपको सारे और क्लासेस मिल जाएंगे। क्योंकि समय की शॉर्टेज, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, इसलिए मैंने जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वन डायमेंशनल सेकंड डायमेंशनल उसके एग्जाम्पल आपको बता दिए, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे आज के चैप्टर में, जो कि नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा FUNCTION का। FUNCTION इन सी में क्या होता है, किस प्रकार का होता है, FUNCTION के डेफिनेशन क्या है, कितने प्रकार होते हैं, और उसके एग्जाम्पल आउटपुट सिंटेक्स वगैरह को देखेंगे। तो चलिए मैं PDF पर ले चलता हूँ, उसमें आपको FUNCTION की थ्योरी अवेलेबल है, उसी के माध्यम से मैं आपको समझा दूंगा। तो FUNCTION सी, ठीक है। तो सी FUNCTION ये स्टेटमेंट का एक समूह होता है, यानी कि ग्रुप ऑफ जो समूह होते हैं, इसमें आप कहीं पे भी FUNCTION को यूज़ कर सकते हैं। FUNCTION का अपने एक फीचर होता है जिसके माध्यम से आप कहीं भी उसको रिकॉल कर सकते हैं, बीच में या लास्ट में एंड में कभी भी उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हर एक प्रोग्राम में एक FUNCTION होता है होता है फॉर जैसे एग्जांपल के लिए मेन FUNCTION, जैसे कि प्रोग्राम में कहाँ पर भी लिखा जाता है, ठीक है, जहाँ पर FUNCTION की जरूरत होती है वहाँ पर FUNCTION को हम कॉल कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, आप प्रोग्राम में कहीं भी आप उसको कॉल कर सकते हैं, रिकॉल कर सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं, FUNCTION आपका उसी के आगे वो कंटिन्यू वर्क करने लगेगा, ठीक है। इसके बेनिफिट क्या होते हैं, FUNCTION के बेनिफिट देख लेते हैं। तो FUNCTION में लिखा हुआ जो कोड होता है उसको बार बार लिखना नहीं पड़ता। एक बार आपने FUNCTION लगा दिया कि हाँ आपको इतनी इतनी रेंज की वैल्यू आपको निकालनी है, तो वो FUNCTION आपने वहाँ पे दे दिया तो उतनी रेंज की वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो इसके अलग FUNCTION होते हैं, जैसे कि मेन FUNCTION, तमाम तरह के FUNCTION होते हैं, वह भी आपको आगे एग्जाम्पल में देखने को मिलेगा। दूसरा क्या है, FUNCTION प्रोग्रामर का समय और स्पेस ही बचाता है। जब आपका मान लीजिए कोई बहुत लेंथी प्रोग्राम है, एक दो पेज का प्रोग्राम है, आप उसको पार्ट में डिवाइड करके FUNCTION को रिकॉल कर दें वहाँ पे, तो आपका प्रोग्राम जो छोटा हो जाएगा और उसकी मेमोरी का साइज भी बचेगा। और बड़े प्रोग्राम को छोटे छोटे FUNCTION में डिवाइड कर देता है, जैसे कि मैंने बताया। और अगर प्रोग्राम में कहाँ पर एरर आती है तो आसानी से आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये FUNCTION यहाँ पे कॉल किया गया तो इस लाइन में आपकी एरर है, और जहाँ पर ज़रूरत हो वहाँ पर FUNCTION को बार बार आप कॉल भी कर सकते हैं। तो इससे अच्छा कोई फीचर नहीं है। तो ये ग्रुप ऑफ समूह है, जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ एक समूह होता है, तो ग्रुप ऑफ समूह है जिसको कि बार बार आप रिकॉल कर सकते हैं। उसके बाद जो FUNCTION है, देखिए यहाँ पे दिया गया है FUNCTION कैसे होता है उसके बारे में। तो FUNCTION का एक विशिष्ट नाम होता है, FUNCTION की जो शुरुआत में उसका नाम होता है, बाद में पैरेंथेसिस और FUNCTION के स्टेटमेंट को करली ब्रैकेट में लिखते हैं, ठीक है। तो ये आप जरूर ध्यान रखें, यानी कि जो भी FUNCTION का शुरुआती होगी उसको हम पैरेंथेसिस में लिखेंगे इस प्रकार से, और जब उसका कोई स्टेटमेंट देना होगा तो हम उसको करली ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। तो ये FUNCTION की पहचान है, इस प्रकार से दोनों से इसको लिखा जाता है। अब यहाँ पे देखिए टाइप्स ऑफ FUNCTION, यानी कि FUNCTION आपके किस प्रकार के होते हैं। तो बेसिकली हम लोग दो टाइप में इसको ब्रॉडली इसको हम लोग दो टाइप में डिवाइड करते हैं। पहला आपका है इनबिल्ट और प्री डिफाइंड FUNCTION इसको बोलते हैं। दूसरा आपके जो आपके इनबिल्ट होते हैं, आपके जो सॉफ्टवेयर के साथ ही मिलते हैं। उसके बाद यूज़र यूज़र के द्वारा डिफाइन, यानी कि आप अगर कोई अपना FUNCTION बनाना चाहते हैं तो वो भी डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पे, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट जो जिसको कहते हैं वो आप इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो नहीं होता है, बेसिकली आपको यूज़र के द्वारा डिफाइन किए जाते हैं कि हाँ ये FUNCTION यहाँ पे आप रिकॉल कर रहे हैं। बाकी इनबिल्ट या प्री डिफाइंड जो FUNCTION आपके इस सॉफ्टवेयर के साथ मिलेंगे C turbo C plus plus के साथ, वो आप इसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो टाइप्स हैं, तो इनके दोनों टाइप देखते हैं। तो पहला टाइप हमारे पास है in built oblique pre defined FUNCTION। तो इन बिल्ट FUNCTION को प्री डिफाइंड FUNCTION या लाइब्रेरी FUNCTION भी कहते हैं, ठीक है। पता चल गया, इंपॉर्टेंट है इसको लाइन। ये सब हेडिंग में जब आपसे पूछा जाएगा, मान लीजिए आपसे पूछा जाए what is the what is FUNCTION, FUNCTION के बारे में आपको मैंने बता दिया थ्योरी क्या होती है, उसका टाइप्स ऑफ FUNCTION आप उसमें ऐड कर दें और उसके बाद प्री डिफाइंड FUNCTION को भी ऐड कर दें, उसका एग्जाम्पल दे देंगे तो आपका यहीं से तीन से चार पाँच नंबर का जो भी क्वेश्चन होगा FUNCTION का आपका कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे लिखने का तरीका होता है, ये नहीं कि आप सोचे कि हमको प्रोग्राम ही प्रोग्राम तैयार करने हैं, ऐसा नहीं है। उसके बाद इन बिल्ट FUNCTION में हर एक FUNCTION के लिए अलग अलग हेडर फाइल या प्रोसेसर बनाए गए हैं, ठीक है। तो जो भी FUNCTION हम यूज़ करेंगे उसके साथ उसकी की हेडर फाइल और प्री प्रोसेसर को हम यूज़ करेंगे। FUNCTION का जो डिक्लेरेशन होता है, डेफिनेशन होता है, वो हेडर फाइल में होता है। हेडर फाइल में हमको उसको इंक्लूड करना होता है जो भी हम FUNCTION कॉल करते हैं। सी में बहुत सारे हेडर फाइल हैं, इनमें अलग अलग जो कि FUNCTION होते हैं वो ग्रुप में रखे हुए हैं। अगर प्रोग्राम चाहे तो अपने खुद के हेडर फाइल भी बना सकता है, ठीक है। जो प्रोग्रामर है अगर वो चाहे तो अपने खुद के हेडर फाइल भी बना सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि प्रिंट एफ, तो ये FUNCTION जो है स्टूडियो डॉट एच इस हेडर फाइल के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो जो आपका प्रिंट एफ है वो जब हेडर फाइल आप लगाएँगे स्टूडियो डॉट एच तभी ये आपका काम करेगा। अगर देखिए इंक्लूड स्टूडियो एच में ये प्री प्रोसेसर के प्रोग्राम में इंक्लूड नहीं होता है, जो कि प्रिंट एफ का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ये देखिए प्रोग्रामर जो है इंक्लूड स्टूडियो ये आपका प्री प्रोसेसर में आप इसको यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। प्री प्रोसेसर के लिए आपको अगर यूज़ करना है तो उसके लिए हमको दूसरे प्रोग्राम को यूज़ करना पड़ेगा। उसी प्रकार से अगर यहाँ पे FUNCTION को बात करें तो देखिए स्ट्रिंग की लेंथ अगर आपको निकालनी है तो आप लिखा है एस टी आर लेंथ शॉर्ट में, तो ये आपके क्या होते हैं, ये FUNCTION होते हैं। तो ये FUNCTION string dot H header file में, हेडर फाइल में हमने यहाँ FUNCTION को यूज़ किया स्ट्रिंग, ये हमको बताना है कि हाँ ये स्ट्रिंग का FUNCTION है, इसका हमने ये लिखा लेंथ हमको निकालनी थी। तो इस हेडर फाइल के अंतर्गत अगर programmer include string dot H ये प्री प्रोसेसर प्रोग्राम में इंक्लूड नहीं करता है तो इस स्टाइल का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया, यानी कि जब आपको FUNCTION को लिखना है तो किस प्रकार से आप लिखेंगे, पहले आप लिखेंगे हैश इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच, ठीक है, ये पहली फाइल हो गई। उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा, अगर आपको FUNCTION को लिखना है तो पहले हैश इंक्लूड स्ट्रिंग डॉट एच, अभी मैं आपको बता दूँगा एग्जाम्पल के तौर पे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद जब आप नीचे आएँगे तो जहाँ भी आपको इसको यूज़ करना है स्टार लेंथ को, तब आप इसको यूज़ कर पाए। अगर आप स्ट्रिंग डॉट एच का यूज़ नहीं करेंगे तो ये स्टार लेंथ जो FUNCTION यहाँ पे दिया गया है ये, ये आपकी वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको यूज़ किया जाता है।
उसके बाद हमारे पास होता है यूजर डिफाइंड FINCTION, जो यूजर के द्वारा डिफाइन किए जाते हैं वो किस प्रकार से होते हैं। तो there are three types of user defined function. One is function declaration, second is function calling and third one is function definition. तो there are three types of user defined function available in function. Okay, तो यहाँ पे तीन प्रकार के आपके डेफिनेशन है, FINCTION डिक्लेरेशन, FINCTION कॉलिंग और FINCTION डेफिनेशन। इनके बारे में देखते हैं क्या-क्या होते हैं, कैसे ये वर्क करते हैं। तो फर्स्ट हेडिंग डालें in function declaration. In function declaration क्या होता है उसके बारे में तो देखें, देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है FINCTION क्रिएट करते वक्त क्या बोला गया है, FINCTION क्रिएट करते वक्त कंपाइलर को बताना पड़ता है कि आप कैसा FINCTION क्रिएट करना चाहते हैं और इस प्रोसेस को FINCTION डिक्लेरेशन कहते हैं। यानी कि डिक्लेयर करना है आपको, डिक्लेरेशन देना है कि हाँ हम स्ट्रिंग का FINCTION बना रहे हैं, लेंथ का बना रहे हैं या कोई एरे का, कोई भी जो FINCTION आप बना रहे हैं, किसी के लेंथ निकालें, कोई दो स्ट्रिंग में कंपेयर करना है या दो स्ट्रिंग में वेरिएबल निकालना है या कुछ भी आपको करना है, फैक्टोरियल निकालना है, प्लस माइनस जो भी करना है, तो वो आपको डिक्लेरेशन FINCTION के अंतर्गत आता है। जैसे कि रिटर्न टाइप, यहाँ पर सिंटेक्स दिया गया है, सिंटेक्स फॉर FINCTION डिक्लेरेशन। इसके लिए क्या होता है, return type, return underscore type और FINCTION अंडरस्कोर नेम और, और पैरामीटर उसका जो भी होगा वो हम डालेंगे, ठीक है। जिसका सिंटेक्स है नोट कर लें, अभी मैं और डिटेल में आपको बता दूंगा। इसके बाद देखें यहाँ पे क्या दिया गया है, FINCTION जो डिक्लेरेशन होता है उसके चार भाग होते हैं। जो FINCTION को हम डिक्लेरेशन करते हैं इन, जो कि इन FINCTION डिक्लेरेशन, उसके चार टाइप होते हैं। पहला आपका रिटर्न टाइप हो गया, दूसरा FINCTION का नेम हो गया, उसका आपका पैरामीटर्स या आर्गुमेंट्स हो गया, उसके बाद सेमी कोलन हो गया। तो ये वही चीज़ है, इसको पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। पहला आप लिखेंगे रिटर्न का टाइप्स, कौन सा टाइप है, FINCTION का नाम, कौन सा FINCTION देना है, पैरा-, पैरामीटर या आर्गुमेंट अगर उसमें है, और फिर उसके बाद सेमी कोलन। तो ये इस प्रकार से इसको डिफाइन किया जाता है। अब देखते हैं इसको किस प्रकार से लिखते हैं। तो पहला है रिटर्न टाइप। तो हर जो FINCTION होता है कोई ना कोई वैल्यू जो है आपकी रिटर्न करता है, और वो वैल्यू जो होती है वो नल यानी कि वॉइड हो या न्यूमेरिक हो, यानी कि इंटीजर में हो, फ्लोट में हो, डबल में हो या फिर करेक्टर में हो। FINCTION का जो रिटर्न टाइप्स होगा वो डिफॉल्ट होगा, यानी कि FINCTION का जो रिटर्न टाइप प्रोग्राम के रिक्वायरमेंट में होता है, ठीक है। तो कोई वैल्यू हो सकती है वो न्यूमेरिक, इंटीजर, यानी कि अगर नल होगी तो वॉइड होगी, या फिर न्यूमेरिक होगी तो इंटीजर, फ्लोट, डबल वैल्यूएबल होगी, या फिर करेक्टर होगी। तो ये जो रिटर्न टाइप करेगा बाय डिफॉल्ट आपका करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया FINCTION का नेम। तो नेम में बेसिकली FINCTION का नाम उसके कोड के अनुसार होना चाहिए, अगर ना भी हो तो कंपाइलर को चलता है, लेकिन अच्छी प्रोग्रामिंग नहीं कहलाती है। तो इसी उसके कारण से आपको यहाँ पे FINCTION में हमको जो है उसके नाम के साथ ही उसको यूज़ करना पड़ता है। जैसे कि हेलो के साथ हमको देखिए यहाँ पे पैरेंथेसिस का यूज़ करना पड़ता है, जो कि केस सेंसिटिव होता है, इसको जरूर ध्यान रखें।
नेक्स्ट है इसमें पैरामीटर और आर्गूमेंट, ये क्या होते हैं आपके, इसको भी समझ लेते हैं। तो FUNCTION के जो आर्गूमेंट डेटा टाइप्स होते हैं या डेटा टाइप्स के साथ उनके वेरिएबल के नाम होते हैं, और यूज़र किसी भी प्रकार की जो वैल्यू FUNCTION कॉलिंग के जरिए रिसीव करना चाहता है तो वो FUNCTION आर्गूमेंट को डिक्लेयर करता है, ठीक है। उसका सेमी कॉलन पता ही है, FUNCTION को FUNCTION में जो भी डिक्लेरेशन देते हैं बाद में उसका सेमी कॉलन यूज़ करते हैं उसको क्लोज करने के लिए, ठीक है। तो ये तो आपका सिंपल सा हो गया। ये आपके चार पार्ट में डिवाइड हो गया इसका सिंटेक्स। अब इसका एग्जांपल देख लेते हैं किस प्रकार से, जैसे कि मान लीजिए example for function declaration with two parameters यहाँ पे दिए हैं, इसके इंटीजर हमने लिया, ऐड किया हमने इंटीजर ए इंटीजर बी में, FUNCTION यहाँ पे डिक्लेरेशन ये आर्गूमेंट डाल दिया इसमें। उसके बाद FUNCTION डिक्लेरेशन विदाउट पैरामीटर अगर लिखते हैं बिना बिना पैरामीटर के तो इंटीजर ऐड और पेरेंथेसिस और सेमीकॉलन से बंद कर दिया। और वन पैरामीटर में लिखना है तो किस प्रकार लिखेंगे, इंटीजर ऐड एडिशन जो भी आप हैं इंटीजर ए, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको लिखते हैं। तो ये तीन तरह से लिख सकते हैं, एक पैरामीटर के साथ function declaration with two parameters, without parameter और वन पैरामीटर, ठीक है। उसके बाद है FUNCTION कॉलिंग। <clears throat> FUNCTION कॉलिंग का सिंटैक्स देखते हैं। FUNCTION कॉलिंग का सिंटैक्स हमारे पास है FUNCTION अंडरस्कोर नेम, फिर हमारा पैरामीटर आएगा, पैरामीटर सेकेंड, उसके बाद पैरामीटर एन। तो देखते हैं ये क्या चीज़ है, इसको किस प्रकार से वर्क करते हैं। तो देखिए सिंपल सा चीज़ है। देखिए FUNCTION कॉलिंग में जो सिर्फ FUNCTION का नाम होगा और FUNCTION के आर्गुमेंट होंगे और सेमी कॉलन होता है। नीचे दिए गए एग्जांपल देखिए, जो कि रिटर्न टाइप है इंटीजर है और FUNCTION का नाम ऐड है और FUNCTION के दो पैरामीटर यानी कि ए और बी पास किए गए हैं। जब तक FUNCTION को कॉल नहीं किया जाता तब तक FUNCTION डिक्लेरेशन और डेफिनेशन का कोई महत्व नहीं होता। For example addition a comma b function को हमने कॉल किया, विदाउट कॉलिंग में खाली इस प्रकार से लिखेंगे और वन पैरामीटर में तो ऐड और इसके अंदर ए आ जाएगा, ठीक है। Function definition, syntax for function definition आपकी क्या होती है, तो देखिए इसमें किस प्रकार से पहले आएगा रिटर्न टाइप, FUNCTION का नेम, पैरामीटर्स, उसके बाद FUNCTION की बॉडी, उसका सेमी कॉलन से ये बंद हो जाएगा। ये इसका सिंटैक्स है, नोट कर लें। अब इसमें देखिए क्या क्या होते हैं, वही चीज़ें हैं, इसमें भी चार पार्ट में जैसे डिवाइड किया गया उसकी थ्योरी यहाँ पे दी गई। पहला रिटर्न टाइप है, FUNCTION नेम है और पैरामीटर है, सेम वही FUNCTION इसमें भी आपका काम करेगा। अब हम इसका टोटल एग्जांपल आपको बता देते हैं। एग्जांपल फॉर FUNCTION डेफिनेशन का, यानी कि इंटीजर हमने लिया एडिशन एक्स वाई को लिया, ठीक है। इंटीजर जेड यानी कि जेड में इसकी वैल्यू ऐड कराएँगे तो रिटर्न जेड आपका इसका आउटपुट आपको मिल जाएगा। प्रोग्राम के रूप में लिखना लिखना चाहे तो फुल एग्जाम्पल ऑफ FUNCTION का इस प्रकार से बनेगा। Student daughter integer a b integer main लिया हमने, a b c enter a value b में हमने ऐड कराई percent d a comma b, c बराबर एडिशन का प्रोग्राम लगा दिया ए कॉमा बी और रिटर्न जीरो जब हम कराएँगे तो इसका जो आउटपुट आएगा किसमें स्टोर होकर जाएगा आपका टोटल सी में, सी में ए और बी की वैल्यू ऐड होकर आ जाएगी। इसको मैं रन करा कर दिखा दूँगा अभी आपको।
तो चलिए इसी के बिहाफ पे जो एग्जांपल का जो मैंने आपको बताया था, जैसे कि ये है, दो FUNCTION को ऐड करना है इंटीजर एक्स वाई जेड और इंटीजर जेड जेड बराबर एक्स प्लस वाई इसी का मैं एग्जांपल मैं कंप्लीट यहाँ पे बना दे रहा हूँ। तो देखिए इस प्रकार से हमने लिखा इंक्लूड अभी यहाँ पे हमने FUNCTION का कोई वो डिक्लेरेशन नहीं किया, क्योंकि अभी जो सिंपल सा प्रोग्राम है, अभी हम वेरिएबल और FUNCTION को रिकॉल नहीं कर रहे हैं। तो देखिए सिंपल सा प्रोग्राम जो बनेगा FUNCTION का टू एडिशन का, वो किस प्रकार से बनेगा? Studio dot H integer main file लगाई हमने। उसके बाद हमने वेरिएबल डिफाइन किया इंटीजर एक्स वाई जेड ठीक है? इसमें कि जेड में हम वैल्यू को स्टोर करेंगे एक्स वाई में हम दो एंटर करेंगे। उसके बाद हमने प्रिंट कराया, दो वैल्यू दो नंबर हमको प्रिंट करने हैं स्कैन अप डबल परसेंट डी इसके लिए इसके लिए, ठीक है? एक्स जेड बराबर एक्स एक्स प्लस जेड ठीक है? यहाँ पे फिर हमने लगाया प्रिंट किया, इसमें वैल्यू स्टोर कराई जेड में। अब देखिए रिटर्न ज़ीरो कराएँगे, इसका जब आउटपुट निकालेंगे तो किस प्रकार से आएगा? तो सेम वही प्रोग्राम है जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था एडिशन वाला। अब यहाँ पे आपको बोलेगा पहले देखिए एंटर टू नंबर ऐड, यहाँ पे जो है ये वाली लाइन प्रिंट हुई आपकी, तो यहाँ लिखते हैं फिफ्टी, फिर आप एंटर करते हैं और फिर आप लिखते हैं फिफ्टी, देखिए हंड्रेड आपका आउटपुट आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से FUNCTION में इसको डिफाइन किया जाता है। यहाँ तक समझ में आ गया। तो चलिए स्टूडेंट आगे चलते हैं इसी में। इसमें आपको अब बताने वाले हैं जो आपका FUNCTION के दो मेन फीचर होते हैं जिनका हम लोग यूज़ करते हैं, जो कि एक आपका होता है call by reference, call by value, और दूसरा होता है आपका call by reference, R E F E R E N C, ठीक है। तो दो आपके मेन फीचर होते हैं, इनका क्या यूज होता है, किस प्रकार से यूज करते हैं। तो जब भी हमको कोई वेरिएबल को कॉल करना पड़ेगा, यानी कि हमें एक वेरिएबल को लेना है इसमें, तो वेरिएबल को कॉल करने के लिए हम कॉल बाय वैल्यू का यूज़ करेंगे, ठीक है। उसी प्रकार से जब हमको कोई एड्रेस को कॉल करना है पूरे, तो कॉल बाय रेफरेंस का एड्रेसिंग के लिए, यानी कि एड्रेस को यूज़ करना है, उसके लिए हम कॉल बाय रेफरेंस का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे दो मेन फीचर हैं, कॉल बाय वैल्यू और कॉल बाय रेफरेंस। आपने देखा होगा इनकी बहुत ज़्यादा थ्योरी और इसके एग्जाम्पल सिंटेक्स एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। तो देखिए FUNCTION कॉलिंग के दो मुख्य प्रकार हैं, जो कि एक पहला है कॉल बाय वैल्यू, दूसरा है आपका कॉल बाय रेफरेंस। तो कॉल बाय वैल्यू क्या होती है उसके बारे में देखते हैं। तो कॉल बाय वैल्यू में वेरिएबल के वैल्यू को पैरामीटर्स के रूप में FUNCTION में पास किया जाता है। तो वही चीज़ मैंने जो बताया कि आपको वेरिएबल को इसमें कॉल किया जाता है, इसलिए इसको कॉल बाय वैल्यू कहा जाता है। उसके बाद कॉल बाय वैल्यू में जो एक्चुअल पैरामीटर्स होते हैं उसकी जो वैल्यू होती है फॉर्मल पैरामीटर्स, जो फॉर्मल, देखिए दो प्रकार के आपके पैरामीटर होते हैं, एक आपका एक्चुअल होता है, एक फॉर्मल होता है। इसके पहले मैं बता चुका हूँ। तो जो एक्चुअल पैरामीटर्स की वैल्यू होती है वो वैल्यू फॉर्मल पैरामीटर्स की वैल्यू पर कॉपी की जाती है, ठीक है। समझ में आ गया। आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये एक एग्जाम्पल दिया गया है। तो यहाँ पर जो प्रोग्राम है वेरिएबल ए है, उसके बाद और बी है, ठीक है। तो FUNCTION है ऐड को पास किए गए हैं और यहाँ पर ए और बी की जो वैल्यू है एक्स वाई वेरिएबल पर कॉपी की गई है, ठीक है। समझ में आ गया, इस प्रकार से इसको लिखा जाता है।
और देखते हैं इसके एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर जैसे दिया गया है include studio dot H void swapping का प्रोग्राम बना रहे हैं कि इंटीजर एक एक्स है एक वाई है, इंटीजर मेन ए बराबर दो है बी बराबर दस है, ठीक है। तो ये स्वैप करेगा यानी कि ए की वैल्यू जो है वो आपस में चेंज कर देगा, जैसे कि वही चीज़ है कॉपी कर देता है तो वही आपका करेगा। यहाँ पे ए की ए की वैल्यू जो है दस कर देगा, बी की वैल्यू दो कर देगा। तो इस प्रकार से ये पूरा प्रोग्राम बनेगा। इसको अभी हम आपको बना कर दिखा देंगे, रन करके दिखा देंगे किस प्रकार से ये काम करेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका कॉल बाय वैल्यू। उसके बाद है कॉल बाय रेफरेंस। ये किस प्रकार से आपका काम करता है, तो कॉल बाय रेफरेंस क्या है, एड्रेसिंग के लिए, जैसे कि मैंने बताया। तो कॉल बाय जो रेफरेंस में वेरिएबल के एड्रेस को पैरामीटर के रूप में पास किया जाता है, यानी कि कॉल किया जाता है। पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा कॉल बाय वैल्यू में एक्चुअल पैरामीटर जो होता है वो भी फॉर्मल पैरामीटर में कॉपी नहीं किया जाता है, ठीक है। इसमें आप कॉपी नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे जो प्रोग्राम जैसे ए है, बी फाउंडेशन है, आपका सेम वही चीज़ है। तो देखिए कॉपी नहीं कर सकता है, तो इसके लिए आपका ये सिर्फ वेरिएबल का एड्रेस होल्ड करके रखेगा। देखिए किस प्रकार से एग्जांपल यहाँ पे दिया गया है। तो ए बराबर दस है, बी बराबर दो है। इसको मैं अभी रन करा के दिखाता हूँ दोनों को, तब इसका देखिए आउटपुट क्या आता है, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, FUNCTION का जो एग्जाम्पल है आपका कॉल बाय रेफरेंस का, आ, उसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिख दिया है। उसको समझते हैं किस प्रकार से। बेसिकली स्वैपिंग का है, यानी कि दो वैल्यू को स्वैप स्वैप करना है आपको। यानी कि मान लीजिए आपने ए बराबर दो दिया और बी बराबर तीन दिया, तो यहाँ पे जो ए और बी की वैल्यू जो आपस में स्वैपिंग होगी किस माध्यम से होती है, इसका एड्रेसिंग यहाँ पे यूज़ करते हैं, जो कि रेफरेंस होता है कॉल बाय रेफरेंस। तो एड्रेस के रूप में इसको यूज़ करते हैं और FUNCTION को हमने आपको बताया था कहीं भी कॉल कर सकते हैं। तो आप देखेंगे इसमें जो FUNCTION बनाया गया है उसको रिटर्न जीरो के बाद हमने कॉल किया है। तो ये देखिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच, ठीक है, आपकी हेडर फाइल हो गई। अब देखिए हमने यहाँ पे एक स्वैप नाम का वेरिएबल यहाँ पे जो FUNCTION हमने यूज़ कर लिया यहाँ पे void swap integer one a star integer one integer two, ठीक है। उसके बाद मेन FUNCTION पे आए हम, इसको आप लिख सकते हैं, अगर ना भी लिखें तब भी कोई दिक्कत नहीं। फिर अगर ये नहीं लिखेंगे तो आपको ये नीचे की जो लाइन है इसको भी हटाना पड़ेगा, नहीं तो आपके में एरर आएगा। तो अभी आपको समझा देते हैं। उसके बाद इंटीजर में नाम हमने वेरिएबल लिया एक में पाँच, हमने वैल्यू इसमें डिफाइन कर दी बाय डिफॉल्ट। आप इसकी वैल्यू चेंज भी कर सकते हैं, नम टू में लिखिए टेन, तो यही दोनों की वैल्यू जो है वो इंटरचेंज होगी, स्वैप होगी। अब देखिए स्वैप करने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, एंड लगा दिया, ठीक है, ये FUNCTION लगा दिया। फिर इन दोनों की वैल्यू को हमने प्रिंट करा दिया, ठीक है, नम वन और नम टू को। फिर हमने स्वैपिंग का यहाँ पे फॉर्मूला लगाया, यानी कि integer temp, temp equal to star, star ना भी लगाएं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हमने ये प्रोग्राम में आपको लिख दिया है। तो स्वैप करने के लिए N one equal to N two और N two equal to temp. तो जब इसकी वैल्यू इसमें जाएगी, टेम्प में आप कोई वैल्यू देते हैं, देखिए यहाँ पे पाँच लिखा हुआ है, तो ऑटोमेटिकली वो इंटरचेंज आपकी कर देगी वैल्यू। तो देखिए इसका आउटपुट किस प्रकार से आपका आएगा। बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है, अभी मैं आपको और सिंपल से समझा दूंगा। तो देखिए इसको जब हम रन कराएंगे तो ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। इसकी वैल्यू आप चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी स्टॉप करके प्रोग्राम को दिखा देता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए हम लिख देते हैं टेन और यहाँ पे लिख देते हैं फोर्टी। अब इसको रन करा कर देखते हैं, देखिए वैल्यू क्या होती है आपकी, तो ये चेंज हो जाएगी वैल्यू, देखिए फोर्टी और टेन हो गई, ठीक है। तो ये आपस में नम वन और नम टू की वैल्यू को है वो इंटरचेंज कर देगा। ये बेसिकली फॉर्मूला लगाया गया और FUNCTION को हमने रिकॉल किया है यहाँ पे। एड्रेसिंग इसमें FUNCTION यूज होता है, आपको पता है, कॉल बाय रेफरेंस में, कॉल बाय वैल्यू में, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका एग्जाम्पल बनेगा। तो सिंपल सा है स्वैपिंग का, इससे भी और सिंपल एग्जाम्पल बन सकते हैं, वो भी मैं आपको समझा दूंगा। तो आगे चलते हैं। तो स्टूडेंट इसे हम बात करते हैं सी RECURSION, RECURSION जो आपका होता है उसके बारे में बात करेंगे, जो FUNCTION के साथ ही हम इसको रिकॉल करते हैं। तो देखिए किस प्रकार से RECURSION का जो प्रोसेस होता है, सिंटेक्स होता है, और इसका एग्जाम्पल देखेंगे जो कि फैक्टोरियल के रूप में होता है, उसको किस प्रकार से इसमें रिकॉल किया जाता है। तो RECURSION का मतलब बेसिकली क्या है, जिस FUNCTION में वही FUNCTION को कॉल किया जाता है उसे RECURSION कहते हैं। यानी कि जो FUNCTION आप बना रहे हैं उसी FUNCTION को आप दोबारा से कॉल कर रहे हैं उसी FUNCTION के बीच, तो उसको हम RECURSION कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा आपका प्रोसेस है, देखिए यहाँ पे लिख दिया मैंने। और RECURSION का एक प्रोसेस है जो कि लूप की तरह ही काम आपका करता है, ठीक है। RECURSION को एक सेटिस्फाई कंडीशन लगती है जिससे रिकर्सिव FUNCTION इसमें आपका का, काम करना बंद कर देता है। तो वही है, यानी कि जब आपका लूप एग्जीक्यूट हो जाता है तो फाइल वहाँ से टर्मिनेट हो जाती है। उसी प्रकार से RECURSION में जब आप फैक्टोरियल का या कोई प्रोग्राम बनाते हैं, जब उसको यूज़ करते हैं, FUNCTION को कॉल करते हैं, जब तक वो सेटिस्फाइड नहीं होता तब तक वो FUNCTION को आप कॉल करेगा, वरना वो टर्मिनेट होकर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। रिकर्सिव जो आपका FUNCTION होता है तब तक कॉल करता रहता है जब तक सेटिस्फाइड नहीं होता, जैसे कि मैंने बताया। अगर रिकर्सिव FUNCTION का सेटिस्फाई नहीं होता है तो इन्फिनाइट लूपिंग की संभावना भी हो सकती है, यानी कि जो वैल्यू होगी वो इन्फिनाइट हो जाएगी या गार्बेज वैल्यू आपको मिलेगी, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं किस प्रकार से है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है बेसिकली कैसे काम करता है आपका FUNCTION, वो यहाँ पे दिया गया है। अभी मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल या सिंटेक्स समझा दे रहा हूँ जिससे कि आपको और अच्छे से समझ आएगा। तो चलिए मैं पेंट पे चलता हूँ और यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल सिंपल सा समझा देता हूँ RECURSION का। तो हेडिंग डाल लीजिए RECURSION, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और इसका एक एग्जांपल अभी मैं आपको बताऊंगा फैक्टोरियल का, जिससे कि आपको और ज़्यादा ये क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए स्टूडेंट एग्जांपल से इसका सिंटेक्स समझते हैं। तो मान लीजिए हमने कोई वेरिएबल यहाँ पे लिया इंटीजर, और यहाँ पे सब FUNCTION को हमने यूज़ किया इंटीजर सब, और यहाँ पे लेते हैं इंटीजर एक्स, ठीक है। तो ये हमने एक वैल्यू दी यहाँ पे, और इसके साथ ही हमने एक इंटीजर वैल्यू ली यहाँ पे इंटीजर, मान लीजिए हमने यहाँ पे ली आई कॉमा ए, ठीक है। ये हमने वेरिएबल दिया दो दो ठो यहाँ पे, और इसके अंदर आप कोई भी वैल्यू हो सकती है यहाँ पे आप डिफाइन करेंगे। इसके साथ ही हम लेते हैं i इक्वल टू देखिए यहाँ पे क्या आएगा, सब, और इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमने यहाँ पे जो इंटीजर दिया है वो आएगा यहाँ पे ए, यानी कि आई की वैल्यू इसमें आपकी सब ए में स्टोर होगी। तो ये जो वैल्यू आपकी आएगी I equal to sub a, ये आपकी यहाँ पे देखिए FUNCTION जो है यही चीज़ आपको दोबारा से यहाँ पे कॉल कर रहा है, यानी कि RECURSION करना यानी कि बार बार टर्मिनेट करना लूप के तरीके, तो वही यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है। तो इस जो जो ये जो ये दोबारा से प्रोसेस यहाँ पे हो रहा है, रिकॉल किया जा रहा है FUNCTION के अंदर सब FUNCTION को, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, RECURSION कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। यही आपका जो प्रोसेस होगा वो आपका RECURSION कहलाएगा। जो यहाँ पे आया आई इक्वल टू सब और ब्रैकेट में ए जो हमने कॉल किया इंटीजर में, वो आपका RECURSION कहलाएगा। तो ये इसका बेसिकली सिंटैक्स है। और उसी प्रकार जब हम कॉल प्रोग्राम बनाएंगे फैक्टोरियल का, तो देखिएगा वहाँ पे भी इसी प्रकार से रिकॉल किया जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट अब इसका फैक्टोरियल का प्रोग्राम देखते हैं किस प्रकार से बनेगा। सबसे पहले हम हेडर फाइल लेते हैं। यहाँ पे हमने लिखा, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ इस बार पूरी फाइल इंक्लूड, ठीक है, S T D I O dot H. आप इसको लिख लीजिएगा सही से, जब प्रोग्राम मैं बताऊंगा फिर आपको कंप्यूटर में बना दूंगा। उसके बाद इंक्लूड, यहाँ पर लिखना है आपको कोनियो डॉट एच, मैं बोल दे रहा हूँ इसलिए आप लिख लें। फिर हम यहाँ पे कोई एक फैक्टोरियल डिफाइन करेंगे, यानी कि FUNCTION डिफाइन करेंगे, तो किस प्रकार का होगा। हमने मान लीजिए फिर FUNCTION लिया इंट और ब्रैकेट में लिखा हमने फैक्टोरियल का है, तो उसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं फैक्ट, ठीक है, और इंटीजर FUNCTION देते हैं यहाँ पे इंट, ठीक है। उसके बाद देखिए जो भी वैल्यू हम देंगे फैक्टोरियल की वो इसमें जाएगी, उसके बाद ये स्टोर होगी इंटीजर में, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे मेन FUNCTION लगाते हैं, वाइड मेन, इंटीजर मेन, जो भी आप लगाना चाहते हैं। ब्रैकेट यहाँ पे लगाया, ओपन किया। अब यहाँ पे देखिए इंटीजर देंगे, वेरिएबल इंटीजर हम दे देते हैं। मान लीजिए हमको कोई नंबर स्टोर कराना है तो नंबर इंटीजर है यहाँ पे, इंटीजर नंबर, और हमको क्या चाहिए उसका आउटपुट में चाहिए आंसर, तो हमने यहाँ पे लिख दिया इंटीजर नंबर और आंसर, दो वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन कर दिए, यानी कि हम जो नंबर देंगे वो आपका आंसर में जाके स्टोर होगा। उसके बाद यहाँ पे लगाते हैं clear screen, C L R S C R, ठीक है। उसके बाद हमको वैल्यू प्रिंट करानी है, यानी कि नंबर हमको प्रिंट कराना है, तो हम लिखेंगे प्रिंट एफ और यहाँ पे लिखेंगे एंटर डबल इन्वर्टेड कॉमा में एंटर एंटर ए नंबर, ठीक है, कोई भी लिख दिए एंटर द नंबर या एंटर ए नंबर, इस प्रकार से। उसके बाद आप क्या करेंगे स्कैन एफ, उसके बाद स्कैन एफ लगाएंगे। अभी मैं लिख के दिखा दूंगा प्रोग्राम को आपको। परसेंट डी, ठीक है, इसको कॉमा सेपरेट करेंगे एंड ये आपकी वैल्यू किस में जाएगी, नंबर में जाएगी, क्योंकि हमको नंबर प्रिंट कराना है अभी। इतना तक की वैल्यू हो गई। उसके बाद हमको क्या चाहिए, इसका आंसर चाहिए। इतना आपका आ गया, तो इसके क्या लिखेंगे आंसर इक्वल टू, यानी कि फैक्टोरियल की जो वैल्यू होगी वो आपकी किस में स्टोर होगी जाके आंसर में, तो यहाँ लिखेंगे फैक्टोरियल नंबर और इसकी जो वैल्यू स्टोर होगी जाके आंसर में स्टोर होगी, ठीक है। इसके बाद हम आंसर को प्रिंट करेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे प्रिंट एफ और यहाँ पे लिखेंगे डबल इन्वर्टेड कॉमा में फैक्टोरियल, ठीक है, फैक्टोरियल इज़ जो आपका फैक्टोरियल आएगा percent D double inverted comma, और ये किसमें स्टोर होगा, आंसर में, तो यहाँ लिखेंगे आंसर, ठीक है। उसके बाद इसको बंद कर देंगे, लिखेंगे गेट सी एच ई और यहाँ पे प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। तो मैंने पूरा बोल दिया है, आपको समझ में ना आया होगा क्योंकि इसमें दिख नहीं रहा, माउस से लिखा गया। तो देखिए लिखने का प्रोसेस यही है आपका, यानी कि इसमें दो कंडीशनें आपकी लग रही हैं। देखिए एक फैक्टोरियल यहाँ पे रिकॉल किया गया और उसके बाद यहाँ पे इसका आंसर जो है वो जो भी नंबर आप देंगे, यहाँ पे तीन का फैक्टोरियल निकालेंगे, चार का, पाँच का, वो यहाँ पे आंसर के रूप में प्रिंट करके आपको देगा। तो इस प्रकार से पूरा प्रोसेस काम करता है recursion का। अभी मैं इसका प्रोग्राम को लिख दे रहा हूँ प्रोग्रामिंग में, जिससे कि आपको और अच्छे समझ में आएगा। चलिए देखते हैं इसको प्रोग्रामिंग में किस प्रकार से समझते हैं। तो ये देखिए स्टूडेंट, जो मैंने अभी आपको पेंट पे आपको प्रोग्राम बनाकर बताया था उसको मैंने प्रोग्रामिंग में लिख दिया। अब इसको समझ लेते हैं किस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो है FUNCTION को डिक्लेयर किया गया, फिर डिफाइन किया गया। अब यहाँ पे इसको डिक्लेरेशन करना है FUNCTION को। तो देखिए किस प्रकार इसमें डिजाइन किया गया, इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच। अब यहाँ पे हमने इंटीजर फैक्टोरियल और ब्रैकेट में लिया इंटीजर, ठीक है। इसमें तीनों में वैल्यू आपस में इंटेरोगेट करेगी किस प्रकार से भी आप बताते हैं। फिर हमने इंटीजर मेन FUNCTION लिया और यहाँ पे दो वेरिएबल डिफाइन किए, एक नंबर यानी कि एक वैल्यू नंबर में स्टोर होगी और एक वैल्यू जो हमारा आंसर आएगा उसका। इसके आप कुछ भी दे सकते हैं, यहाँ पे आप ले सकते हैं नंबर ए बी सी, कुछ भी आप दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने ये नंबर को प्रिंट कराया, यानी कि इंटीजर एनी नंबर जो आप वैल्यू देंगे, यानी कि दो तीन चार जिसका भी फैक्टोरियल निकालना होगा आप वो नंबर देंगे यहाँ पे। उसके बाद वो नंबर आपका स्टोर किसमें हो जाएगा, होगा जाके नंबर के अंदर, यानी कि जो आप नंबर देंगे तो इसका है ना परसेंट डी नंबर के अंदर हमने इसको स्टोर कराया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में आएँगे, हमको क्या चाहिए होगा, नंबर जब स्टोर हो जाएगा उसका हमको आंसर चाहिए होगा, ठीक है। तो आंसर के लिए हमने यहाँ पे लिखा आंसर इक्वल टू फैक्टोरियल और ब्रैकेट में क्या आएगा हमारा नंबर जो आएगा स्टोर होके इसमें आएगा, ठीक है। फिर हमको नंबर को आंसर जो हमारा आएगा उसको प्रिंट कराना है, तो हमने लिखा प्रिंट एफ और यहाँ पे बैकवर्ड स्लैश एन लगा दिया, यानी कि जो नंबर प्रिंट होंगे वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होगा अगर ज़्यादा नंबर होंगे तो। और फैक्टोरियल ऑफ इस फैक्टोरियल ऑफ यानी कि जो भी फैक्टोरियल होगा उसका नंबर क्या आएगा और कॉमा उसका आंसर क्या होगा वो यहाँ पे हम देंगे, ठीक है। तो रिटर्न जीरो करेगा। यहाँ तक तो आपका प्रोग्राम हो गया, यानी कि हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया, डिक्लेयर कर दिया। अब इसका डिक्लेरेशन हमको चाहिए, तो डिक्लेरेशन करने के लिए हमको यहाँ पे फैक्टोरियल को एक और पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि फॉर्मूला के साथ। तो देखिए किस प्रकार से किया गया, यहाँ तक तो प्रोग्राम आपका होगा रिटर्न जीरो। आप यहाँ वॉइड मेन FUNCTION लगा के कोनियो डॉट एच फाइल लगा के गेट सी एच का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि मैंने वहाँ बताया था। आप यहाँ वॉइड मेन लगा दें और यहाँ पे हैश इंक्लूड कोनियो डॉट एच और यहाँ पे गेट सी एच कर दें, ठीक है। उसके बाद हम देखिए FUNCTION यहाँ पे डिक्लेरेशन किया है इंटीजर फैक्टोरियल और एक यहाँ पे वेरिएबल दिया इंटीजर एन, ठीक है। If n double equal to zero, यहाँ पे डबल इक्वल टू जीरो क्यों, क्यों लिया गया, यानी कि तो देखिए जीरो यहाँ पे क्यों यूज़ किया गया, मान लीजिए आप जीरो प्रिंट कराते हैं तो वो देखेगा FINCTION आपका कि आपने कोई वैल्यू जीरो तो रिटर्न नहीं करी, तो आपको वैल्यू वन आपको रिटर्न कर देगा, इसीलिए यहाँ पे डबल इक्वल टू जीरो का प्रयोग किया गया, ठीक है। उसके बाद तो आपको जो आउटपुट मिलेगा उस केस में आपको रिटर्न मिलेगा वन मिलेगा, तो इसलिए हमने रिटर्न वन कर दिया। उसके बाद हम जो जो रिटर्न मिलेगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे नेचुरल यानी कि एन से इंटीजर जो आपके वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन किया गया आपने n into factorial n minus one, ठीक है। ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज होगा रिटर्न के बाद। तो ये आपका FINCTION आपको डिक्लेरेशन करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे आपने एक एक एक, एक FINCTION डिफाइन किया, उसको डिक्लेरेशन करने के लिए देखिए यहाँ पे FINCTION को आपने रिकॉल किया यहाँ पे, तो ये आपका दूसरी लाइन हो गई। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन करना है FINCTION का, डिफाइन करना है FINCTION को, तो यहाँ पे हमने एक वेरिएबल डिफाइन किया if n double equal to zero, इसलिए किया क्योंकि हमको नहीं पता है कि आप वन प्रिंट करने वाले हैं, दो तीन या आप जीरो ही प्रिंट करने वाले, उस केस में हमने n double equal to zero कर दिया, जिसका रिटर्न हमको वन मिलेगा। उसके बाद हमने यहाँ पे रिटर्न किया n into factorial n minus one. तो ये पूरा प्रोग्राम बनेगा आपका फैक्टोरियल का। ये बहुत ही सबसे इजी सिंपल प्रोग्राम जो मैंने बनाया। अगर आप अदर प्रोग्राम देखेंगे, गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको और डिफिकल्ट प्रोग्राम देखने को मिलेंगे। अब मैं इसका आउटपुट निकालने जा रहा हूँ, देखिए अब इसका आउटपुट क्या होता है। तो इसको रन कराते हैं प्रोग्राम को नीचे। देखिए यहाँ पे क्लियर स्क्रीन नहीं यूज़ की जाती क्योंकि ये क्लियर स्क्रीन जो आपको काम करती है वो टर्बो सी प्रोग्राम में यूज़ सपोर्ट करती है। यहाँ पे आप लिखेंगे तो आपको शो नहीं करेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, एंटर एनी इंटीजर नंबर, जो कि हमने यहाँ प्रिंट कराया एंटर एनी इंटीजर नंबर, तो इंटीजर नंबर में कुछ भी हो सकता है। अभी मान लीजिए हमको दो का फैक्टोरियल चाहिए तो हमने यहाँ पे दो डाला और एंटर करेंगे, देखिए आपको दो का फैक्टोरियल कितना आया, दो आया, ठीक है। और कोई वैल्यू देते हैं, कोई बड़ी वैल्यू देते हैं, मान लीजिए हमको फैक्टोरियल चाहिए आठ का, तो हमने लिखा आठ, आठ का फैक्टोरियल देखिए आपका आया ये, ठीक है। इस प्रकार से जो भी फैक्टोरियल होगा वो आपके सामने आ जाएगा। फोर का फैक्टोरियल लेके आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। इस प्रकार से आपका जो भी फैक्टोरियल वो आ जाएगा। मान लीजिए हम जीरो देते हैं तो देखिए जीरो का फैक्टोरियल आपको क्या मिलेगा वैल्यू, हमने जीरो दिया, देखिए आपको फैक्टोरियल इज वन मिला। देखिए वही ये एक मैं कहना चाह रहा था कि जीरो का मतलब है कि वो आपको जो रिटर्न करेगा वो आपको वन रिटर्न कर देगा। आप वो आपको नहीं मालूम है ना कि कंपाइलर को तो नहीं मालूम है कि आप कौन सी वैल्यू रिटर्न करने वाले हैं। इस केस में हमने यहाँ n double equal to zero का फॉर्मूला यूज़ किया, ठीक है। तो ये आपका है recursion जो कि इंपॉर्टेंट है आपके FINCTION प्रोग्राम के साथ, तो इसी मैंने इसको ऐड कर दिया है। तो आशा करते हैं आपको यह क्लास अच्छे समझ में आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें और जरूर शेयर कर दें, और PDF note get paper purchase कर लें, उसकी तैयारी आप कंटिन्यू स्टार्ट कर दें। मॉक टेस्ट मैंने स्टार्ट कर दिया, उसको भी आप देखें, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग बात करेंगे पॉइंटर की, ठीक है। पॉइंटर स्ट्रक्चर जो भी बचे होंगे उन टॉपिक की बात करेंगे, तो और इसकी टाइमिंग जो होगी अपलोड होने के सात बजे, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।